दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी को न्यूजीलैंड वर्सेस बांग्लादेश के बीच खेले जाने वाले WorldCup 2023 का मैच नंबर 11 का एक सटीक भविष्यवाणी देने वाले हैं। अगर आप ये क्रिकेट मैच के दीवाने तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही हमें कमेंट में जरूर लिखें आप इन दोनों टीमों में से किसको सपोर्ट करेंगे। दोस्तों विश्व कप 2023 का 11वां मुकाबला न्यूजीलैंड और बांग्लादेश के बीच आज 13 अक्टूबर शुक्रवार को खेला जाएगा। यह मुकाबला चेन्नई के M.A. Chidambaram stadium के मैदान पर होने वाला है। इस मैच की शुरुआत भारतीय समय अनुसार दोपहर 2 बजे से होगी। न्यूजीलैंड और बांग्लादेश ने विश्व कप में अपने 2-2 मैच खेल लिए हैं और अब दोनों टीमें अपना तीसरा मुकाबला खेलेगी। न्यूजीलैंड की टीम अपने पिछले दोनों मैच जीत कर आ रही है, तो वहीं बांग्लादेश अपना पिछला मैच इंग्लैंड से हार कर आ रही है। दोस्तों अगर आप लोगों को मैच प्रेडिक्शन, टॉस रिपोर्ट या फिर सेशन खेलना है तो Sachin Prediction के साथ जरूर से जुड़ना। इनका 90% से ज़्यादा एक्यूरेट काम रहता है और बहुत ही सही रिपोर्ट आपको देंगे। इनका व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर दिख रहा है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो इनसे बात कीजिए और फुल प्रॉफिट कमाइए। आइए जानते हैं कैसे रहने वाली है पिच रिपोर्ट। चेन्नई के M.A. Chidambaram stadium की पिच संतुलित मानी जाती है। इस पिच पर गेंदबाजों और बल्लेबाजों दोनों को समान रूप से मदद मिलती है, लेकिन इस पिच पर बल्लेबाजों की तुलना में स्पिनर्स को अधिक मदद मिलती है। इसका वजह यह है कि पिच थोड़ी धीमी गति की है। इस पिच पर शुरुआत में तेज गेंदबाजों को अच्छा उछाल मिल सकता है और बल्लेबाजों को खेलने में परेशानी हो सकती है। और इस पिच पर स्पिन गेंदबाज अच्छे से फायदा उठा सकते हैं क्योंकि यह पिच धीमी गति की है, जिसकी वजह से यहाँ स्पिनर्स को टर्न मिलता है और वह अच्छा प्रदर्शन दिखा सकते हैं। इस पिच पर बल्लेबाजों को समझदारी से शॉट्स लगाने पड़ेंगे और बल्लेबाज एक बार टिकने के बाद बड़ा स्कोर खड़ा कर सकता है, लेकिन बल्लेबाजों को यहाँ स्पिन गेंदबाज से संभल कर खेलना होगा। इस पिच पर बल्लेबाजों को स्पिनर्स की लेती गेंद को समझदारी से खेलकर रन बनाने होंगे। चेन्नई के इस मैदान पर अभी तक कुल 35 अंतर्राष्ट्रीय वनडे मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से 17 मैच पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं और 17 ही मैच सेकंड इनिंग में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं और एक मैच बेनतीजा रहा। इस मैदान पर खेला गया पिछला मैच दूसरी इनिंग में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीता था। वनडे क्रिकेट में न्यूजीलैंड वर्सेस बांग्लादेश के बीच अब तक 41 मैच खेले गए हैं, जिसमें से न्यूजीलैंड ने 30 मैच जीते हैं तो वहीं बांग्लादेश ने 10 मैच जीते हैं। इसके अलावा एक मैच बेनतीजा रहा। वनडे WorldCup के दौरान न्यूजीलैंड और बांग्लादेश के बीच अब तक 5 मैच खेले गए हैं, जिसमें से सभी 5 मैच न्यूजीलैंड टीम ने जीते हैं। वनडे क्रिकेट में न्यूजीलैंड टीम का बांग्लादेश के खिलाफ रिकॉर्ड शानदार रहा है। साथ ही दोनों देशों के बीच वनडे WorldCup में भी खेले गए मैचों में बांग्लादेश के खिलाफ न्यूजीलैंड का रिकॉर्ड एक तरफा रहा है, जिसके चलते यह कहना गलत नहीं होगा कि यह मैच न्यूजीलैंड जीतेगा। दोस्तों क्या है आपका राय, आपके हिसाब से आज का मैच कौन जीतेगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस तरह के क्रिकेट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। Thanks for watching.